फिफ्टी परसेंट ऐसे ओनर है जो EV लेने के बाद खुश नहीं है। वहीं दूसरे तरफ कॉस्ट इफेक्टिव बने, पैसा कम खर्च हो कस्टमर का, तो कंपनियां CNG भी ला रही है और TVS Jupiter CNG जल्द ही लॉन्च होने वाली है। पूरी स्पेसिफिकेशन मैं बता दूंगा और फिलहाल बजाज की फ्रीडम भी लॉन्च हो चुकी है। बट ये वीडियो में हम बात करेंगे क्योंकि बहुत लोग को ये डाउट रहता है अब क्या अब हमें CNG की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि EV पे तो लोगों का भरोसा नहीं है, क्योंकि उनको लगता है कि एक टाइम के बाद बैटरी ख़राब हो जाएगी और लेने के बाद अगर गाड़ी सर्विस सेंटर पे पड़ी रही तो हम यूज़ कैसे कर पाएंगे। और हमारा EV लेने का मोटो यही है कि हमारा पैसा बचे। हालांकि CNG में थोड़ा सा पैसा लगेगा, बट पेट्रोल के कंपैरिजन में CNG हमको ज़्यादा बेनिफिट रहेगा और हम EV की तरफ अब नहीं जाएंगे। और दूसरी खुशखबरी ये है कि अब TVS Jupiter हो गया, बजाज फ्रीडम हो गया और इन फ्यूचर हमको और नई नई टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी। और CNG तो एक पुराना कॉन्सेप्ट है, तो वो एक नई बात नहीं है। तो अब सवाल ये उठता है कि आपको क्या CNG की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि उसमें तो आप पेट्रोल से भी चला सकते हो, CNG से भी चला सकते हो। हालांकि आपका थोड़ा सा पैसा लगेगा बट पीस ऑफ माइंड रहेगा। दूसरी तरफ EV अगर आपकी अच्छी निकल गई तो ठीक है, और नहीं निकली तो भाई आपको सर्विस सेंटर के चक्कर काटने पड़ेंगे और ख़राब होते रही तो होते रहेगी होते रहेगी। तो ये कन्फ्यूज़न मैं आज आपका दूर कर दूंगा और आपको इस वीडियो के बाद फाइनली रिलीफ होगा कि हाँ मेरा डिसीजन सही था, अब मैं इसको परचेस करूँगा या मैंने जो परचेस किया वो बिल्कुल भी सही था। तो बिना किसी तरीके वीडियो को शुरू करते हैं CNG versus EV, और अगली वीडियो में CNG versus petrol भी लाऊंगा जल्द ही। अभी के टाइम पे देखा जाए 2024 के मिड में आज के डेट में इलेक्ट्रिक गाड़ी बहुत ज़्यादा सेल हो रही है। एक टाइम था 2020, 2021, 2022 इलेक्ट्रिक गाड़ी होती थी बट बहुत ही लिमिटेड लोग लेते थे और लोग उसमें ध्यान भी नहीं देते थे। 2022 के बाद आपको इलेक्ट्रिक का क्रेज़ बढ़ता हुआ दिखा इंडियन मार्केट में, और 2023-24 ऐसा साल है जहां पे बल्क में इलेक्ट्रिक गाड़ियां सेल हो रही है। अब लोग पेट्रोल को छोड़ के इलेक्ट्रिक ले, और सबका रीज़न एक ही रहता है कि उनका पैसा बचना चाहिए। बट वहीं दूसरी तरफ कुछ ऐसे कस्टमर हैं जो EV लेके पछताते हैं। और अभी के रिसेंट सर्वे से ये पता चला है कि 51% जितने भी EV owners हैं, चाहे वो कार के हो या स्कूटी बाइक जो भी EV हो, वो खुश बिल्कुल नहीं है। वो चाहते हैं कि काश हम EV ना लेते, हम पेट्रोल या डीजल में ही अपनी गाड़ी चलाते हैं, या तो आप अपनी नॉर्मल आइस स्कूटर या आइस बाइक ले लेते, क्योंकि EV लेना बहुत ही रिस्की है। अगर जिसकी EV अच्छी रही तो वो तो अच्छी चलती है, बट अगर हमको सर्विस की प्रॉब्लम आ गई, हमारे एरिया में सर्विस नेटवर्क नहीं है, हमारी गाड़ी पेंडिंग पड़ी है, कहीं कहीं कोई गाड़ी तो एक एक साल से शोरूम में खड़ी है। अगर आपको यकीन नहीं होता तो आप एक बार ओला का शोरूम विजिट करना और वहाँ के कस्टमर केयर और वहाँ के गाड़ी का हाल जानना, धूल जम के कलर पता नहीं चलेगा कौन सा कलर है, ऐसा कंडीशन हो गया है। कुछ लोग अपनी गाड़ी को छोड़ दिए, और ये बात सिर्फ ओला की नहीं है, और भी कुछ EV कंपनियां उनके साथ भी ऐसा है। बट दिक्कत ओला के साथ क्यों है, ओला हाईलाइट क्यों होता है, क्योंकि ओला की गाड़ियाँ ज़्यादा सेल्स होती है, लोग आंख बंद करके लेते हैं, जिसकी वजह से बिगड़ती भी वो ज़्यादा है। तो सिंपल सा एक ट्रिक बताता हूँ, आपका बजट कितना है, आपका डेली रनिंग कितना है, और आप कैसे इंसान हो, मतलब आपके चलाने का ड्राइविंग स्टाइल कैसा है, उस पर डिपेंड करता है। एग्जाम्पल समझते हैं, आपके घर में चार लोग हैं और चारों में से दो रफली चलाते हैं, दो बहुत प्यार से चलाते हैं, बट आप देखने नहीं जा रहे हो, तो उस कंडीशन में अगर आप EV ले लेते हो तो आपको बहुत नुकसान करेगा। चार हाथ की गाड़ी बहुत ही अलग हो जाएगी, सेम केस पेट्रोल के साथ भी, बट EV डैमेज करेगा। और वहीं आपके घर में बस आप हो या आपके नोन में कोई है जो बहुत ही प्यार से गाड़ी चलाता है, आपके भाई बहन जो भी, और तब अगर आप एक EV को दो तीन हाथ भी चला रहे हो तो ठीक है। और अगर आप एक सोलो ड्राइवर हो, आप ही को बस चलाना है, तो EV ठीक है, क्योंकि आप उसका मेंटेनेंस अच्छे से कर पाओगे, आपको पता रहेगा आपकी क्या गलती है, आपको चलाने में क्या कमी रहेगी, उस हिसाब से आपकी गाड़ी चलेगी। सेम चीज़ है EV की, जैसी केयर करोगे वो वैसी चलती है, बिना मतलब के ख़राब नहीं होती। तीसरा चीज़, मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट अगर आ जाता है तो कंपनी में जाके आप उसको विदाउट एनी कॉस्ट रिप्लेस कर सकते हो जब तक वो वारंटी में। ओला तो कहता है कि आठ साल की वारंटी अस्सी हज़ार किलोमीटर की, बट वहाँ पे एक रॉन्ग स्टेटमेंट ये है कि उनकी गाड़ियाँ टाइम से बनते नहीं है। गाड़ी सर्विस सेंटर पर सौ खड़ी है, काम करने वाले दो है, तो वो गाड़ी बनने में टाइम लग जाएगा। तो मैं ये कहता हूँ कि अगर आपके सर्विस सेंटर में मिनिमम फिफ्टी गाड़ी ही रहे ना, तो आप उस एरिया में ले सकते हो। अगर आपके एरिया में हज़ार गाड़ी पड़ी है, पाँच सौ गाड़ी पड़ी है, सौ से ऊपर गाड़ी पड़ी है, तो प्लीज़ वहाँ मत लेना। अगर आपकी गाड़ी अच्छी चली तो चलेगी, अगर कल कला को ख़राब हो गई तो आपकी गाड़ी वहाँ पड़ी रहेगी और आप कोई वीआईपी हो या ना हो, उनको कोई मतलब नहीं है, वहाँ पे आपका पैसा वेस्ट हो जाएगा। और अगर आप प्राइमरी गाड़ी सोच के ओला लोगे या कोई भी EV लोगे और वहाँ का सर्विस एक्सपीरियंस अच्छा नहीं है, तो वहाँ पे आपको पछताना पड़ेगा। ये चीज़ मैंने भी ओला लिया, मैं भी फील करता हूँ। तो जिनकी अच्छी चलती है वो बोलेंगे हाँ भाई मेरी तो अच्छी है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये झूठ बोल रहे हैं। और जिसकी ख़राब चलती है तो आप सर्विस सेंटर जाके देख सकते हो। किसी को शौक नहीं है अपना ईएमआई कटाना, अपनी मेहनत के पैसे से गाड़ी को शोरूम में खड़े करना। दूसरा चीज़, अगर आप एक ऐसी भी ले रहे हो, जैसे कि मेरे एरिया में हर गाड़ी अवेलेबल है, एथर हो गया, बजाज हो गया, बट मैं देखता हूँ कि एथर के शोरूम में ज़्यादा सर्विस उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं करता, बजाज के शोरूम में नहीं करता, बट ओला में थोड़ा बहुत करता है, बट बाकी स्टेट से, बाकी सिटी से, बाकी एक्सपीरियंस सेंटर से कम है, तो मैं यहाँ पे तीनों गाड़ियाँ ले सकता हूँ। और वहीं पे अगर मेरे पास ऑप्शन नहीं रहता चेतक का या एथर का, तो मुझे ओला ही लेना पड़ता, बट मेरे पास तीनों ऑप्शन है तो मैं उसमें से कोई भी चूज़ कर सकता हूँ। तीनों मेरे लिए सूटेबल रहेंगे, क्योंकि ओला में थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि गाड़ियाँ तो कम है, बट बन जाएगी। और टी वी एस और एथर, बजाज चेतक, रिवोट, ये सब मेरी जल्दी बन जाएगी क्योंकि वहाँ पे सर्विस में उतनी गाड़ियाँ नहीं आती है, सेल्स कम होती है, तो वहाँ पे गाड़ी बनने की चांसेस ज़्यादा है। और हालांकि आप स्टडी करो कि मोटर कौन सा अच्छा है, आपको चाहिए कौन सा, तो ओला में तो मैं सूटेबल, मुझे जो परफेक्ट लगती है वो S one pro gen two है आज के डेट में। बाकी सब गाड़ियों में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ रही है, आ रही है। दूसरा चीज़, एथर में लोगे तो रिश्ता बहुत ही बेस्ट है, साथ ही में एथर फोर फिफ्टी की कोई भी सीरीज़ ले लो वो अच्छी है, उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं आएगी। चलाने के ऊपर है, ड्राइविंग स्टाइल के ऊपर थोड़ा मेंटेनेंस कॉस्ट ज़्यादा है, बट वो परफेक्ट है। वहीं बजाज चेतक में अभी की डेट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है, बस एक ही प्रॉब्लम, वो गाड़ी थोड़ी सी भारी है। T V S I cube बहुत सक्सेस है, बट उसका चेचिस बीच से टूट जाता है कुछ कुछ गाड़ियों का, ज़्यादा केस देखने को नहीं मिल रहा। तो सब गाड़ी के प्रोस है, सब गाड़ी के कौन है। तो अगर एक लाख के अंदर मुझे लेना और मेरा बजट कम है और एक ऐसी गाड़ी चाहिए कि हाँ थोड़ा सा नुकसान भी लगे चलाने में बट चल जाए, मेरे को सर दर्द ना हो, तो मैं चेतक टू नाइन ज़ीरो वन लूँगा आँख बंद करके। थोड़ा अगर बजट बढ़ा सकता हूँ तो एथर रिश्ता लूँगा। दोनों गाड़ियों के अलावा मैं कोई भी गाड़ी चूज़ नहीं करूँगा आज की डेट में, क्योंकि कंपटीशन इतना ज़्यादा हो गया, सर्विस में इतनी गाड़ियाँ खड़ी है कि ओला के पास बनाने का टाइम नहीं है। अब दूसरा चीज़, जिनको रिस्क लेना ही नहीं है कि भाई मेरी ईवी कल को ख़राब हो भी तो सकती है, नहीं होगी अलग बात है, तो वो आँख बंद करके CNG ले लो, आपका बहुत पैसा बचेगा। अब जिनको गाड़ी छः महीने बाद लेना, उनके लिए तो गुड न्यूज़ है, क्योंकि T V S Jupiter C N G twenty twenty four के एंड में ही लॉन्च होने वाली है और आपको डिलीवरी भी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के एंड में ही देखने को मिल जाएगी। कंपनियां काम कर रही है, कॉन्सेप्ट मॉडल बन चुके हैं और ये एक के जी CNG में आपका एक सौ दस किलोमीटर पर के जी का एवरेज देगी। और मेरे स्टेट में CNG है सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर के जी और उसमें यहाँ पे तीन के जी का CNG टैंक रहेगा, तो तीन सौ तीस किलोमीटर तो मुझे CNG से मिल जाएगा माइलेज। और मेरा कॉस्ट कितना का सेवेंटी फाइव इंटू थ्री, यानी कि मुझे दो सौ बीस रुपये के आसपास समथिंग पैसा देना पड़ेगा और तीन सौ तीस किलोमीटर मेरी गाड़ी चलेगी, यानी कि एक रुपये में मेरी गाड़ी दो किलोमीटर या डेढ़ किलोमीटर लगभग चल जाएगी मेरे इतने कॉस्ट में, मतलब डेढ़ किलोमीटर तो ईजिली चल जाएगी। और उसके साथ मुझे क्या क्या मिलेगा, सबसे पहले तो मुझे पीस ऑफ माइंड मिलेगा कि हाँ मेरी गाड़ी ख़राब नहीं होगी, क्योंकि मैं इसमें पेट्रोल भी डला सकता हूँ, CNG भी डला सकता हूँ। दूसरा, मैं इसको दूर लेके भी जाऊँगा तो एज़ कंपेयर देन पेट्रोल गाड़ी मेरा तो जेब ढीला कम ही होगा। तीसरी चीज़ कि आज से दस साल बाद भी ये गाड़ी अगर मैं अच्छे से मेंटेन करके रखता हूँ तो मेरे घर में बाद में भी इसको कोई चला लेगा या मेरे पास भी रहेगी तो अच्छे से रहेगी। ऐसा नहीं कि एक साल लो और चार साल में गाड़ी रिप्लेस कर दो। चौथी चीज़, मुझे इसकी रीसेल वैल्यू अच्छी मिलेगी, क्योंकि अगर मैं इसको अच्छे से मेंटेन करके रखूँगा, आप खुद देख लो दो हज़ार पंद्रह की एक्टिवा आज के डेट में भी चालीस हज़ार में बिक जाती है, उसका रीज़न यही है क्योंकि वो पेट्रोल में है। और तीसरा चीज़, इंसान उसको उस टाइम साठ हज़ार लेके अभी चालीस में बेच देता है, डेप्रिसिएशन भी कम हुआ, अच्छा खासा चला भी लिया, ईजी टू मेंटेन है। वहीं आप आज के डेट में ओला लो दो हज़ार बाईस में तेईस में और उसको दो हज़ार छब्बीस में बेचो, डेढ़ लाख की ओला आपके चालीस हज़ार में भी नहीं बिकेगी। तो वही दिक्कत है, आप जितना पेट्रोल में पैसा बचाओगे नहीं उतना आपका एक टाइम पे जाएगा, लाइफ टाइम आपके साथ रहने नहीं वाली है। बैटरी का भी एक लाइफ होता है और जिसको बहुत ही कमर्शियल यूज़ था, गाड़ी का चलाना ही है, आना जाना, और उनका बहुत ज़्यादा पेट्रोल में पैसा खर्चा होता है, तो वो EV की तरफ ले सकते हैं। अगर उनकी EV चार साल भी चलती है और अस्सी हज़ार एक लाख किलोमीटर चल जाती है तो उनका पैसा वसूल हो जाएगा, तो वो उनके लिए। बट आपका रनिंग ही दिन का बीस तीस किलोमीटर और आप EV की तरफ जा रहे हो सोच के कि पैसा बचाओगे, तो आप पैसा तो थोड़ा सा बचाओगे बट लॉन्ग टर्म में वो फ़ायदेमंद बिल्कुल भी नहीं है। तो इसलिए सोच समझ के आप लोग का डिसीजन है। बाकी पेट्रोल गाड़ी तो एवरग्रीन है, अभी EV को सक्सेस होने में टाइम लगेगा क्योंकि कॉस्ट अभी ज़्यादा है, मटेरियल कॉस्ट भी लग रहा है। गवर्नमेंट जब तक इसका कॉस्ट और टैक्स रिड्यूस नहीं करेगी हमको बेनिफिट देखने को नहीं मिलेगा। तो अब आपके ऊपर है आपको कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए। और अभी तो फिलहाल CNG में एक ही ऑप्शन है, बजाज फ्रीडम। आने वाले टाइम पे जुपिटर भी आने वाला है ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में, और उसके बाद कोई गाड़ियाँ नया कॉन्सेप्ट लाती है, CNG पे चलाती है, तो वो सब फ्यूचर की बात है। अभी प्रेजेंट में अगर आपको लेना है तो आप फ्रीडम ले सकते हो। और अगर EV की तरफ जाना है तो मैं हमेशा रिकमेंड करूँगा चेतक टू नाइन ज़ीरो वन लेना, भले स्पीड थोड़ी स्लो है, गाड़ी भारी है, बट आपको शांति रहेगा। दूसरा चीज़, अगर एक लाख के ऊपर बजट है तो रिज्दा लेना है, एथर फोर फिफ्टी एक्स लेना और एस वन प्रो जेन टू, इन तीनों में से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। और बाइक में तो अभी तो फिलहाल के डेट में कोई भी उतनी अच्छी नहीं है। ओबेन रोड अगर आपके एरिया में अवेलेबल है तो आप उसको तरफ जा सकते हो। और रिवॉर्ड कहीं सक्सेस है कहीं नहीं है। अब कुछ लोग को लगेगा कि की वाला वेरिएंट लेने को मैं क्यों रिकमेंड नहीं कर रहा, क्योंकि भाई उसमें पानी पड़ने से गाड़ी रुक जा रही है और मैं नहीं चाहता कि अगर मेरे कस्टमर है वो अपनी गाड़ी को ले और मेरे सब्सक्राइबर है और उनको साथ ऐसा दिक्कत हो तो मुझे ब्लेम करेंगे कि भाई आप ही ने रिकमेंड किया था। तो अभी तो मैं फ़िलहाल नहीं कर रहा हूँ क्योंकि उसको इम्प्रूव होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा।